जेनियू में देश विरोधी नारा लगाने के आरोप में गिरफतार कनहिया को 14 दिनों के लिए फिलहाल तिहार जेल में रहना होगा जिस आतंकी अफजल के लिए नारे लगा रहे थे जेल में अब उसी अफजल के कमरे में रहेंगे कनहिया जिस अफजल को सही बता रहे थे कनहिया अब उस सेल में उसे अनुभव भी करेंगे जिस भारत की फिजा में विश बोल रहे थे कनया, अफजल को शहीद बताने के लिए अब उसी सेल में वही विश उन्हें 14 दिनों तक सताएगा JNU SU के अध्यक्ष कनया कुमार को तिहार जेल ले जाया गया, अधिकारियों ने जेल परिसर के अंदर उच्च सुरक्षा अलर्ट जारी किया है और राष्ट दो के आरोपों का सामना करहे चात्वनेता की सुरक्षा के लिए हर समय नज़र रख रहे हैं कनया को उसी वार्ड में रखा गया था जhar की जेल नंबर 3 की सेल में रखा गया है इससे पहले अफ़ल गुरू को भी जेल नंबर 3 में रखा गया था सुरक्षा के लिहास से कनया को CCTV की निगरानी में रखा गया है इसके पहले कनया ने जेल अधिकारियों से अपनी सुरक्षा की गुहार लगाई कनया को अकेले रखा गया है ताकि उस पर कोई हमला ना कर सके पठियाला हाउस कोट परिसर से कनया को ले जाने के दौरान वकीलों का विरोध प्रदर्शन जारी रहा कोट परिसर में कनया का मेडिकल टेस्क कराए गया उसे कोट के लॉक अप तक ले जाने में पुलिस को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा रास्ते में करीब सौ वकील खड़े थे और नारेबासी कर रहे थे इस्थिति के मद्दे नजर पुलिस को कनया को पटियाला हाउस कोट के पिछले गेट से ले जाना पड़ा पेशी के दौरान वकीलों ने कनया कुमार के साथ धका मुक्की और मार पीट की वकीलों ने कनया को कोट ले जाते समय घेर लिया और पिटाई की यही नहीं उन्होंने कुछ मीडिया कर्मियों पर पत्थर भी फेके जेन्यू में कारेक्रम के सिलसले में राश्ट दो के आरोपों के मामले कास सामना कर रहे जेन्यू एस्यू अद्रक्ष को दिल्ली पुलिस ने बारा फरवरी को गिरफतार किया था उन्हें दो मार्च तक नयाई खिरासत में भेजा गया है कनया की गिरफतारी का विरोध और उनकी रिहाई की मांग करते हुए जेन्यू के चात्र हरताल पर हैं जिससे जेन्यू में शिक्षा विवस्था चौपट है